नमस्कार मैं हो दिनेश गौतम आज फुल एंड फाइनल में हम सबसे पहले बात करेंगे देश के सबसे बड़े उद्योग पती के आतंकी निशाने पर होने की एंटिलिया केस में जैसे जैसे जाँच आगे बढ़ रही है साज़िश की नई परतें खुलती जा रही हैं जेलेटिन, स्कॉर्पियो, इनोवा और सीसी टीवी से मिले सुराग आतंकी साज़िश होने का इशारा कर रहे हैं इसके साथ ही हम बात करेंगे लोसी की भी जहां खान साहब घबराए हुए हैं बात समझोते की यार में साज़िश की भी होगी लेकिन फोने इन फाइनल की शुरुआत करेंगे अंबानी के घर के पास मिले विस्पोटक मामले में केस की और क्राइम ब्रांच की आतंकी साज़िश वाली बात से ये एहम ख़बर देखिए अंटीलिया केस में 48 घंटे बाद भी मुंबाई पुलीस के हाथ खाली है अब तक पुलीस के हाथ नहीं लगा है कोई ठोस सुराग अंटीलिया केस में आतंकी एंगल से भी जाच की जाच की जारही है सुरक्षा एजेंसिया कई एंगल से जाच कर रही है अब तक इस बारे में कोई ठोस दिशा मिलती हुई दिखाए हाई दे नहीं रही है ये वो तस्वीरे हैं जिन से ये सपष्ट हो रहा है कि इस पूरे साजिश को शडियंत्र को अंजाम कैसे दिया गया अश्विनी पांडे हमारे समवाद आता विपिन चौबे इस बारे में और ज्यादा जानकरी लेकर हमारे साथ जुडेंगे और इसके अलावा विक्रम सिंग साहब पूर्फ डीजी पी उत्तर प्रदेश के वो हमको जोईन कर रहा है लेकिन सबसे पहले इस मामले में लेटिस क्या है जान लेते हैं अश्विनी पांडे और विपिन चौबे से विपिन सबसे पहले अब से कुछ दिर बाद एक प्रेस कांफरेंस की बात भी की जा रही है क्या पुलिस इस मामले में कुछ कह सकती है दूसरा वो वर्ती इन साजिश करताओ तक पहुचा सकता है जिसने स्कौर्पियो खड़ी थी खड़ा करके पाक करके इनोवा गाड़ी में सवार होके चला गया था इनोवा को दो-तीन जगह इस टोल पे टोल के सिसी टीवी में स्पॉर्ट जरूर क्या गया है लेकिन अभी तक वो इनोवा गाड़ी बरामद हुई है या नहीं हुई है पुलिस ये बता सकती है तीसरी बात जो जिलिटन बरामद हुई है जो जिलिटन बराने वाली कमपनी है उसके माली का बयान आ चुका है उसने साफ किया कि हम बॉक्स में पैक कर देते हैं अगर बॉक्स मिले तो हम ये बता सकते हैं कि ये माल किसको सप्लाई हुआ था लेकिन जिलिटन को देखके हम नहीं बता सकते हैं तो तीन चार चीजे हैं जिसको पुलिस को पता करना है तो संभावना यह है कि शायद इस प्रेस कांफरेंस में कुछ सवालों के जवाब पुलिस को मिल गए हो और उन सवालों के जवाब पुलिस दे लेकिन अभी ये कहना थोड़ा असंभव है गौतम दिरेश कि शायद पु आतंकी एंगल को इंकार नहीं किया है इसलिए यह सबसे बहुत पूर्ण बात है कि देश के सबसे बड़े बिजनिस फैमिली को क्या आतंकी संगठन भी निशाना बना रहे हो सकते हैं लेकिन जो चिट्थी मिली थी उसके अंदर उसमें साफ यह दिखाई दे रहा है अगर वो एक अपडेट जल्दी से ले लेता हूँ यह क्या इस मामले में कहीं कुछ ऐसा पता चल रहा है जहांसे यह दिखाई दे कि हाँ अब जाच किसी सिरे की तरफ पहुँच रही है या अभी तक केवल महतुपूर्ण यह जो तथ्य हैं बस यही सामने है और इसी के आधार पर जाच करनी है जाशिक रूट पे उन टोल की जाज कर रही है वहां की लोकल पुलिस कॉलेट किया गया है इनोवा का जो कलर है और जो नंबर प्लेट है उसकी जानकारी दी गई लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि इनोवा का जो नंबर प्लेट लगाया था वो फरजी था ऐसे में जो इस बात पर निगाह रखते हैं कि क्या कहने वाली है पुलीस कुछ देर में प्रेस कॉन्टेंस में क्या इस बारे में कोई जिक्र होता है कि नहीं अबे के बाद ये सही था कि कुछ हमको संतोष था कुछ विवस्था के बारे में लेकिन 26-11 के बाद वो हमारा जो समाधान था या हमारी आश्वस्तता थी उसके प्रस्टिशन लगा और उसके काल अंतर में भी देखें अपनी आलोचना करने में कोई बुराई नहीं है क्योंक प्रकाश नहीं डालूँगा लेकिन अगर आप खुद भी सिक्रिटी आउडिट कर ले कई टीवी चैनल ने किया भी इसको तो बहुत जादा लूप होल्स हमारी सुरक्षा विवस्था में पाई गई हैं जिसको प्लग-इन करना बहुत जरूरी होगा और ये वर्तमान प्र प्लग-इन करना आए उनको इसको इसी तरीके से अंजाम देना था कि एक बड़ी धंकी चली जाए और धंकी के लिए उन्होंने लेटर प्लैंट किया था क्या उन्होंने इस बारे में पहले से ये देख लिया था कि कहां कहां तक एजन्सी पहुँच सकती हैं किसके जरिये से पहुँच सकती हैं इसलिए इसको कैसे अंजाम देना है और मैसेजिंग इसका उद्देश है क्या निसंदेह दिनेश जी आप सही निश्करश पर दुबारा आए हैं आगर आप ये देखें फरजी नंबर प्लेट उन्ही कों की जो की कॉन्वाइ में सुरुक्षा में अन तैयारी में दो वहनों की विवस्था की एक स्कॉर्पी एक इनोवा जेलेटीन स्टिक्स का इंतिजाम किया और एक धंकी भरा पत्र लिखा इसके पहले वी दिनेश जी ये इंडिन मुजाहिदीन का नाम आया था मैं अभी को निश्करश पर नहीं कह रहा हूं लेकिन धंकी दे के भय और आतंग का वातावरन व्याप्त करा देना ये चरम पंतियों का ही ये मोडस ऑपरेंडाइ टिपल है और फुट्प्रेंट्स उढ़ी की तरफ जाके दिखाई पड़ते हैं इतना दुस्टाहस प्लैनिंग रेकी तैयारी करना तैयारी में हाई-end वेहिकल का इंत वहाँ से जेलिटिन की छणों का मिलना मतलब विस्फोटक तो है लेकिन डेटोनेटर का वहाँ पर नहीं मिलना ये किसलिए रखी गई थी और असल में क्या ये इससे कोई डिवाइस आगे बनाकर और फिर इसको एक्स्प्लोड किया जाना था क्या ये एक महतुपूर्ण के पास, उसके बाद चलते हैं, हमारे सम्वादा, तब हिये हमारे साथ बने हुए हैं, असल में इस पूरी डिजाइन को समझना आवश्चक है, वो कौन है, जो देश के सबसे बड़े बिजनेस्मन के परिवार को धमकाना चाहता और धमकाना क्यों चाहता है? वो क्यों चाह है क्या इससे अभी तक मुंबई पुलिस ने इंकार नहीं किया और हम यह देखते रहे हैं कि वो पाकिस्तान की सरजमीन से आपरेट करने वाले आतंकी हों के उन्हों अक्सर मुंबई को मुंबई के लोगों को निशाना बनाया है और इस बार भी ऐसा हुआ हो सकता है गाड़ी मंसुक हिरेन के नाम दर्ज है यह जो स्कॉर्पियो है यह 2020 की मॉडल है स्कॉर्पियो और यह गाड़ी मंसुक हिरेन के नाम पर दर्ज है इसके अंदर से कई दूस पहुच गई है गाड़ी लेकिन जब इसको ये देखा गया कि जो पूरा रूट है उसको फॉलो किया जाए और सीसी टीवी जहां जहां लगे हुए है उससे ये निकाला जाए कि कहां से शुरू हुए और कहां पर जाकर इन्होंने खत्म किया तो गाड़ी एरोली ब्रिज के पास सड़क के किनारे से गायब हो गई थी ऐरोली ब्रिज के पास सीी टीवी ने जो देखा वो ये देखा कि यहाँ पर सड़क के किनारे ढाल में उत्री और वहां से गायब हो गई अरोपियों ने गाड़ी की नमबर प्लेट बदल दी थी और चेसी नमबर खुरच दिया था नमबर प्लेट बदल दी थी पहचान शेपाने की कोशिच की गई थी उसके बावजूद पहचान इस्टैबलिश कर ली गई और मनसुख ही रेंज जैसा हमने बताया उसके नाम पर ये गाड़ी दर्श पाई गई कार से मिली जिलेटिन की छणे नागपुर के सोलर इंडिस्ट्रीज नाम की कंपनी ने बनाए है बहुत घातक विसफोटक है ये जिसे हम जिलेटिन की छणे कहते हैं असल में इसमें नाइट्रो सेलिलोज होता है जिसको नाइट्रो ग्लिसरॉल में सस्पेंड किया जाता है और साथ में होता है पोटेशियम या सोडियम नाइट्रेट ये बहुत खतरनाक विसफोटक और इससे इसको detonate अगर किया जाता तो बहुत बड़ी तबाही हो सकती थी पुलिस को लोगों की जानकारी मिल चुकी है जिनहें कमपनी ने जिलेटिन की छड़े बेची थी दो तरीके से इस्तिमाल होता है इसका ब्यापारिक इस्तिमाल भी होता है कई जगों पर जहां construction का काम चल रहा होता है वहाँ पर explosion के जरिए चीजों को समतल करने वहाँ से obstructions हटाने और infrastructure को ले करने के लिए ये किया जाता है कार खड़ी करने वाले आरोपी ने अपनी पहचान चिपाने के लिए पूरी एहतियाद बरती है दिख रहा है जिसका जिक्र अभी हम कर रहे थे कि CCTV में कहां कहां पर पकड़ में आ सकता है और कैसे उसका चहरा नहीं पकड़ में आना चाहिए क्योंकि चहरा पकड़ में आ गया तो शिराक्त हो जाएगी पहचान इस्टेब्लिश हो जाएगी और उसके बाद एक एक करके एक कड़ी दर कड़ी चीज़ें जुड़ती चली जाएगी इसलिए ये सुनिश्चित किया गया कि चहरा पकड़ में ना आए इसलिए उसने इंशोर किया कि वो दूसरी तरफ से उतरे जहां CCTV की जद में उसका चहरा नहीं आएगा एंटिलिया के बाहर गुरुवार को संदिक्त कार के बगल से गुजरने वाली इनोवा की तलाश तेज हो गई है वो इनोवा जो लगातार स्कॉर्पियों के साथ थी यहां तक कि हाजी अली के पास भी इनोवा और स्कॉर्पियों दोने देखे गए थे और पहले वो जो स्कॉर्पियों चला रहा था वो इनोवा के अंदर बैठा हुआ था यह कनेक्शन क्या है गाडियों का और यह गाड़ी कहां गई यह पता करने के कोशिस की जा रही है आशंका जताई जा रही है कि आरोपी इसी कार में बैठकर फरार हुआ होगा में आतंकी कनेक्शन आतंकी कनेक्शन की आशंका की पाँच वजहें क्या है क्यों लग रहा है कि आतंक्यों का काम होगा स्कॉर्पियों से 1.5 किलो यानी जिलेटन के 20 सरिये मिले बहुत लंबे नहीं लेकिन बहुत खतरनाग तबाही मचा सकते हैं 20 चड़ों में यह अगर पूरी चड़ों को आप एकसास बिला दें और इसको डेटोनेट किया जाए तो पूरे बेस्मेंट एरिया को तबाह करने की ताकत है 20 किलो जिलेटिन से 3000 क्यूबिक फिट शेत्र प्रभावित होगा अगर ये ये देखा जाए कि कितने बड़े इलाके में तबाही मचा सकते हैं तो सफीशियंट इलाका वो है जिसको ये टार्गेट किये हो सकते थे हैं कामतोर पर नकसली जिलेटिन के सरीय का इस्तिमाल करते हैं नकसल वारदातों में इसका इस्तिमाल किया जाता है लेकिन gelatin को dynamite के मुकाबले ज्यादा stable explosive माना जाता है, handling भी आसान होती है, मतलब वो लोग जो इससे IEDs बना रहे होते हैं, explosive devices, उनके इसके चपेट में आने का खत्रा कम होता है और ये ज्यादा targeted रूप से काम करती है, इसलिए gelatin की छणों का इस्तेमाल, लेकिन क्या ये नकसली हो सकते हैं, क्या ये local gangs हो सकती हैं, क्या ये आतंकी हो सकते हैं, क्या हो सकता है, विकरम सिंग साब आपको क्या लग रहा है इस मामले में दिरेश जी ये 100% आपके आतंकी संगठन है, क्योंकि इतनी तैयारी preparation, gelatin का इस्तेमाल और धमकी देना, हम ये समझने की मुकेश अंबा पाकिस्तान के GDP के आल्मोस बराबर है, 92 billion dollar हैसियत Reliance Industry की है, और पाकिस्तान का turnover का लगबग 200 billion dollar का है, आप ये समझ सकते हैं, कि मुकेश अंबानी और Reliance पे आकरमण भारत की अर्थ वेवस्ता पे आकरमण है, और ये इसके पहले भी जब इंडियन मुजाहिदीन की धमकी आ परादेना, ये सपष्ट इंगित करता है कि ये आतंकवादी गत्विधियों की प्रबल संभावना है, अभी को निश्कर्श पर नहीं कहा ज़कता है, लेकिन इस संभावना से सबसे प्रबल संभावना अगर आप उससे पूचें, तो आतंकवादी गत्विधियां जो की प पांडे हमारे समवादाता, उनके पास एक बार फेर से चलूँगा, आश्वनी जिरिटिन की छणे खास तोर से बेचते हुए बहुत एहतियाद बरती जाती है, पहचान सुनिश्चित करने से लेकर इसका किस तरीके से इस्तिमाल होने वाला है, कहां इस्तिमाल होने वाला है, यह पूरी जानकारी रखी जाती है, क्या सोलर कंपनी जो नाकपुर वाली है, उसने इतनी परियाप्त जानकारी दी है कि सुरक्षा एजेंसियों के काम आए या वो भी नाकाफी है? तमाम जानकारिया लेने के बाद जो वेरिफाई किया जाता है क्राइम ब्रांच की तरफ से, क्राइम ब्रांच की तरफ से वेरिफाई किया गया है, क्राइम ब्रांच ने यहां तक कि जो जिस गाड़ी में ये जिलेटिंग की छड़े मिली है, उस गाड़ी के मालिक जो मनस जाहां थे हमने किसी को अभी तक क्लीन चीट नहीं दिये चाहे वो नागपूर की कंपनी हो जहां कि यह जड़े बताई जा रही है चाहे जिसकी गाड़ी इसी बाद कुछ कहना चाहरे है ज़रा उनसे समझें कि क्या कहना चाहरे है विक्रम सिंग साफ जी जी जीलतिन की स्टि है तो जहां अवैधानिक खनन होता है वही के अपरादिक तत्व इन जेलिटिन स्टिक्स को प्राप्त करते हैं चाहे रिश्वत दे करके यह चोरी करके और उसके बाद इनके माध्यम से अन्या सामाजिक तत्वों को और कई इंट्रोगेशन ने मैंने पता लगाया तो चरम का जो का मिलेगा भी नहीं लेकिन उन अपरादिक तत्वों के पास यह जेलिटिन से कैसे गई यह एक दूसरा विवेशना का प्रश्ण होगा यह बहुत महदुपूर्ण जानकारी विक्रम सिंग साहब कह रहे हैं कि हो सकता है जिन्होंने खरीदा हो नोने जैन्विन परप तक थी कब उनके पास से गायब हुई गायब हुई तो उन्होंने अफाई आर की कि नहीं की यह तमाम चीजें को इशारा कर रही है क्या पाद इन्हों ने क्या आक्शन लिया यह सारी चीज़े सामने आच चुकी है पुलिस के इंट्रोगेशन में और इंविस्टिकेशन में सामने आच चुके लेकिन पुलिस जो बयान है उस बयान को वेरिफाई कर रही है लेकिन इसके साथ ही पुलिस को सामने दूसरा बड़ा जी आए है कि जो दूसरी गाड़ी है वो इनोवा कहां है और जो तीसरी बड़ी बात ये है कि जो शक्स इनोवा और स्कॉर्पियो में बैटकर आया था है स्कॉर्पियो गाड़ी पाक करके इनोवा में बैटकर सवार होके चला गया वो अगर हाथ लग जाए तो इस कड़ी मे एक बड़ा खुलासे की उमीद की जा सकती है और इसलिए पुलिस अभी हाथ पेर मार रही है तमाम तीन-तीन एजेंसियां इस पूरे मामले में लगी हुई है जाच कर रही है और पुलिस ने अब मीडिया से भी बात करना बंद कर दिया है और सभावना यह है कि थोड़ी दिर पर पुलिस के हाथ में कोई कड़ी होगी लेकिन जब तक पुलिस उस आखरी शक्स तक नहीं पहुँच जाती तब तक इस मामले का खुलासा होना बहुत मुश्कल अब इस उस पर निगाह रखें अब दूसरी आहम खबर कर रूख करें पाकिस्तान को भारत की सर्जकल स्ट्राइक का खौफ है पाकिस्तान आर्मी ने एंटी एरक्राफ्ट गन की तैनाती कर दी है मुझफराबाद, बहावलपुर और गौदर में एर डिफेंस सिस्टम तैनात कर दिया गया है पाकिस्तान आर्मी ने एंटी एरक्राफ्ट गन की तैनाती की है मुझफराबाद, बहावलपुर और गौदर में एर डिफेंस सिस्टम तैनात कर दिये गये है क्या डर सता रहा है पाकिस्तान को अगर उसने वाकई डीजी एमो लेवल की बातचीत में जो सदाशेता जाहिर की थी अगर पाकिस्तान वो मीन करता है अगर पाकिस्तान का मतलब था वाकई कि वो चाहता है सीज़ फायर वाइलेट नहों अगर वो चाहता है कि अब एक बार फ दिखाई दे रही है तो सुमित हमारे सवाद आता इस बारे में बारचीत करने के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं जीडी बक्षी डिफेंस एक्सपर्ट हमारे साथ जुड़ गए हैं और जावेद गफ़ारी वरिश पत्रकार इसलामबाद से आपको नजर आ रहे हैं आप स बाला कोट की एनवर्सरी थी और अभी ये खबरे लगातार पिशले कभी काफी लंबे समय से आ रही हैं कि उन्होंने इन सारे इलाकों के अंदर अपनी एडिफेंस गन लगा दी और किन इलाकों में जहां पर उनके टेरिस्ट कैंप मौजूद हैं क्यूंकि पाकिस्तान को यह उमीद थी कि अगर अभी भी चीजें नहीं रुकी तो भारत जो है कोई बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक या बड़ा आक्शन ले सकता है डीजी एमू लेवल में भी बातचीत के अंदर ये कहा गया कि हम शान्ती चाहते हैं हम चीजों को कामडाउन करना चाहते हैं तो यह बॉकलाहाट और प्रेशर नजर आ रहा है पाकिस्तान पर जो भारत का ही क्रेट किया हुआ है और यह जीडी बख्षी साहब से समझूगा जीडी बख्षी साहब किसी को अगर कोई बीमार है तो उस समय उसको अस्पताल ले जाए जाए उसके गुजरने के साल भर बाद बर इंदी इस्ट स्ट्राइक इन दे वेस्ट 從 ओल व्ारफेर इस बेस हान डिसेपशन हम लोग ह्रां थे कि चीड और जो आका है पाकिस्तान का और पाकिस्तान दोनों एक जो हैं पीस ओफेंसिव में लगे हुए हैं शांती की बाते कर रहे हैं बड़े जो हैंरी रीजनेबलन गुडविल की बातें कर रहे हैं तो जो हम पुराने फौजी हैं हमें तो साब एकदम शक का एंटेना खड़ा होता है कि साब दाल में कुछ काला है दाल में कुछ काला है एक तरफ से डी जी एमों की बातचीत हुई दो वज़े उसकी हो सकती है पिछले साल चीन ने देखा था कि पाकिस्तान का मुराल बिलकुल बूट में पहुँच चुका है खासतर उड़ी के बाद बाला कोट के बाद पिटने के बाद पाकिस्तान बहुत सहम गया है और 370 हटाने के बावजूद वो कश्मीर में कोई बड़ा वारदात नहीं कर पाया तो चीन ने पाकिस्तान को प्रत्साहन देने के लिए इस्टन लदाख में कारवाई शुरू की थी कोविड की आड़ में चीन को साम लेने के देने पड़ गया उल्टे बास बरेली को हो गया जब पाकिस्तान ने देखा कि उसका आका सहम गया है और पीछे की तरफ जा रहा है पीछे की हरकत शुरू हो गई है ठंड में चीन के सेनकों के बुरे हाल हो गए हैं और वो किसी भी कीमत पे डिसंगेजमेंट करना चाहते हैं तो पाकिस्तान ने भी इसके साथ जो है शांती की नौइजिस शांती की बातचीत शुरू कर दी लेकिन मेरा ख्याल है कि हम जर एलसी पे सीजफायर की बात करना बहुत अच्छी बात है लेकिन अगर आप टेरिरिस्टों को अंदर इन्फिल्ट्रेट करने के लिए कवरिंग फायर देते रहेंगे आड़ देते रहेंगे तो मेरा ख्याल फिर तो साब युद का दरजे हरारत कम होना बहुत मुश्किन है आपके पास दोबारा लौट रहा हूं जावेद गफारी ऐसा क्यों मतलब अगर यह वाकई नियत में है कि अब कम से कम जहां पर हम लोगों की सरहदें मिल रही है वहां पर शांती कायम रखी जाएगी यह अगर नियत में है तो फिर यह तैनाती का मतलब क्या है किस बात का अंदेशा है या क्या करना चाहा जा रहा है जनेश जी मेरी नियत तो साफ है ना पाकिस्तान की नियत तो साफ है ना पाकिस्तान आपकी नियत को भी जानता है और जैसा के जेडी बख्षी जी ने बताया सारा कुछ और यह अल्ला की महरबानी से हमेशा यही बताते हैं पर निकलू बारेश हो रही हो तो उसमें च्छतरी ना लूँ कैसे हो सकते हैं आप से मारा मुएदा हुए है उसके दर हमने गोली नहीं चलानी तो क्या हम अपना प्रोटेक्शन भी ना करें हमने अपना प्रोटेक्शन तो करना है ना भाई पाकिस्तान इमानदारी के साथ आ पाकिस्तान का आक है चैना चायना क्यों आक है पाकिस्तान एक as graduates अपने decision खूदमे तरेon पाकिस्तान किसी से पूचके नहीं फैसले करता मइ चाहिना से पूछके किया है नए साथी एरेविया से पूछके किये किसी भी मुल्क की इन्वाल्मेंट नहीं है पाकिस्तान अपने फैसले कुद करता है अब अगर हम लोग अपना जाबेज गफारी किपीस की बात करने के बाद आप डिफेंस की तैयारियां कर रहे हैं तो यह दिखाता है कि कुछ कुछ नilians कुछ कही ना कहीं गड़़ड है आप ठीक है आप डिफेंस करने के लिए आजाद है आप चाहे जब लेकिन बारिश में छत्री खोड़िये ना जब आप ये कह रहे हैं कि मौसम ठीक रहेगा तब आप छत्री लेकर दोड़ रहे हैं इसका मतलब आपके इरादों में कुछ खलल नजर आ रहा है जीडी बक्षी साहब से आपने सवाल किया है तो जवाब भी ले ल करेंसे जब लेकर चलेंगे इसका मतलब आपको बरसात का अंदेशा है तब ही तो आद्मी छत्री निकलता है ना शरीडूप में कौन चत्री निकालके चलता है या जिस दिन खुला आस्मान हो कौन चत्री लेके जाता है तो एक तरफ जब आप जो है सकून अमनचैन की बात कर रहे हैं दूसरी तरफ आप अपनी एरक्राफ गंज डिपलॉय कर रहे हैं जो की बड़ा लास्टेज होता है हमले के पहले दुश्मन के हमले के पहले या कोई कारवाई के पहले ही प्रिकॉशन इस तरह की ली जाती है तो आपको अपने घरेमान में जांकना है कि साथ चोर की दाड़ी में तिनका क्यूं है आपको हर चीज में गफलत क्यूं नजर आती है क्योंकि जिसके वो बुलते हैं चोरों को सारे नजर आते हैं चोर ठीक है साथ अगर आपके दिल में खोट है तो आपको हर कोई लगेगा कि इसके मन में खोट है ने मैं साब बड़ी लॉजिकल बात कर रहा हूं कि हमने आप से हम पीस की बातचीत कर रहे हैं चायना ने बोला वो पीछे हटना चाहता है हमने का साब हमने नहीं शुरू किया तमाशा तो आपने शुरू किया था आप ही को पीछे हटना पड़ेगा पहले अब वो ब्यूचोल डिसंगेजमेंट कर रहे हैं फोजों को अलग कर रहे हैं क्योंकि उनको समझ आ गया है कि भारत अपनी जमी ऐसे सस्ते में नहीं देता साब लेने के देने पड़ जाएंगे महगा सोगा पड़ जाएगा तर ए ओडान भरी विंग कमांढडर अभिनन्दन पर पाकिस्तान मनां रहा है सरप्राइज डे ये ये तसवीरें हैं जो वहां से आई हैं ये सरप्राइज डे मना कर क्या दिखाना चाहरा है सुमिद पाकिस्तान एक फालुकी प्रकुकाद को लेकर, अपने लगाता पॉलिटिकल स्ट्रक्चर्स को लेकर लेकिन फिर भी इस तरीके के जो शोओ अफस हैं या फिर जो आप इस तरीके से ड्रामा बता रहे हैं ये दिखाता है कि पाकिस्तान की करणी में और कत्री में बहुत फर्क है लेकिन दीडी बक्षी साथ सर्प्राइज तो तब होता है जब अचानक कुछ हो जाए ना, जैसे बाला कोट में हुआ था, ये सरप्राइज, ये सरप्राइज डे क्या, सर्प्राइज डे? देखिए साब सर्प्राइज डे क्या जब इनको पता था हमारे प्रदान मंत्री ने शरे आम एलान किया था कि साब अगर आप यहां बेवजा भारत के लोगों का नागरिकों का खून बहाएंगे आपको भारी कीमत चुकानी पड़ेगी यू विल हाव टू पे अप्राइस इससे ज्यादा साफ लफजों में कौन क्या कह सकता था फिर भी आप कहें कि हम सर्प्राइज हो गए सर्प्राइज डे हो गया तो यह साब एक तो आप गफलत करो एक हमारे पैंतालिस जो है जवान जो छुट्टी से आ रहे हैं उनकी बस के आगे आप बाम ब्लास्ट लगाओ और फिर आप बात करो कि हम सर्प्राइज हो गए क्यों सर्प्राइज क्यों हो गए आपको कैसा आप क्या समझते हैं कि भारत हाथ पे हाथ दरे अपने लोगों की लाशें गिल लेगा कि आप यहां लाशें गिराया जाओ बेकसूर भारत पाकिस्तान का नया प्रोपेगंडा, पाकिस्तान में विंग कमांडर अभिनंदन का नया वीडियो वाइरल हुआ, अभिनंदन के नए वीडियो में लगे हैं 11 कट, दो साल पहले पाकिस्तान की सीमा में पहुंचे थे अभिनंदन, एक दिन बाद हुई थी उनकी रिहाई, ये बात के लिए रखा गया हथियार है सुमीद क्या है इसका मतलब क्या है यह से प्रोपोगेंडा है दिनेश और यह प्रोपोगेंडा इसल obsessed which क्योंकि पाकिस्तान को अपने आवाम को यह दिखाना है जटाना है किस तरीके से उसने मूगी नहीं खाई लेकिन दो साल पहले पूरी दुनिया ने देखा कि जब भारत को रिस्पॉंज देना पड़ा तो किस तरीके से भारत ने बाला कोट में एर स्ट्राइक की और ये भी दिखा दिया कि कैसे अविनंदन को वापिस भी लाया गया सुरक्षित उसकी से ये पाकिस्तान पर दवाव था और ये उन्होंने पनी पार्लेमेंट में माना है और पुल्वामा भूल के इम्रान को बाला कोट की आदा आगई है बाला कोट एर स्ट्राइक पाकिस्तान के पी-म इम्रान खानने सीजफार समझावते का स्वागत किया है ट्वीट क United Nations Security Council Resolution का ध्यान रखा जाए समझोते की आड में साज़िश कैसे होती है जरा वो देखने के लिए अब आप तयार रहिए और इसके लिए कैसे भारतिय जावास तयार रहते हैं वो आपको दिखाते है Cease Fire समझोते के बावजूद नदी नालों से घुसपैट कराने की फिराक में है पाकिस्तान आतंकियों को उस रास्ते से भेजने की फिराक में है पाकिस्तान के शकरगड, कलेल और सियाल कोट इलाकों में बने लांचिंग पैड से भारत की सीमा में आतंकिवादियों को दाखिल कराने की फिराक में है पाकिस्तान हुफिया जानकारी के मताबिक पाकिस्तान अब नदी नालों के जरीए घुसपैट करवाना चाहता है और ये पहली बार नहीं है, पहले भी कोशिशें की गई लेकिन भारत ने पुखता तैयारिया की कभी सुरंग खोद कर कभी नदी नालों के जरीए और घुसपैट की आशंगा को देखते हुए अत्याधुनिक हत्यारों से लैस B.S.F. बोट अभी पेट्रोलिंग कर रही है उन जगहों पर जहां से इस गुसपैट के अंदेशे बने हुए हैं 2020 से अब तक पाकिस्तान की तरफ से 5000 से ज्यादा बार सीसफायर का उलंगन किया गया है सीसफायर समझोते के बाद बॉर्डर पर खुशाली लोटी है बच्चों ने बॉर्डर पर तिरंगा लहरा कर खुशिया प्रकट की है और इस बात से पाकिस्तान को और ज्यादा दिक्कते हो रही है जावेद गफारी सहाव अगर अमन की बात होती है न तो अमन कायम करने के लिए नियत लानी चाहिए और वैसी कोशिशें करना चाहिए बात अमन की और हाथ में छुरा तो फिर कैसे चलेंगी अमन की कोशिशें आगे पाकिस्तान आर्मी वेरी प्रफेशनल वेरी फाइन बहुत जबरदस और प्रफेशनल आर्मी यह हमारे पास यह मैं नहीं कह रहा है अभी नंदन कह रहे है आप उनका इंटर्वियों करें उसके पता नहीं करते आपका तो भीयों है आज हम उनको जाद कारें आपसर सुमित कुछ कहना चाहरा है ना तो हमें से किसीने ना नरॉला साथ ने जीडि बख्शी ने किसीने भी ये बात बिलकुल नहीं कही कि पर बैठकर कुछ भी कह लीजिए वो रिकॉर्ड मिटने वाला नहीं है गफारी साब के आप लोग की जुर्रत है तो कल बुशन जादेव को लेके जाएं कल बुशन जादेव हमारे पास बैठे हैं आप लेके जाएं आपकी जुर्रत नहीं है अभी नंदन क्योंके किसी और जुर्रत इसले नहीं है गफारी साब क्यूंकि मैटर इंटरनाशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में चल रहा है कोट के मैटर का सम्मान करता है बारत इंटरनाशनल का करता है आप बले ही ना करते हो लेकिन बारत जरूर करता है आईसीजे के फैसले के मताबिक क्या किया आप लोग ने आप लोग तो उसको समझते हैं नहीं कुछ आपके पास हम फैसले का वो कैसे कर लेंगे जावेद गफारी पाकिस्तान बहुत ही सीरियस है अमन के लिए और बहुत ही सीरियस कोशें करता है लेकिन आपका मीडिया और जीडी बख्षी जैसे जैसे भी बैठे हुए है वो नहीं चाहते क्योंकि उनका तो हुका पानी यही है कि नेकितिव बोलना है अब नेकितिव पाकिस्तान ने अमन का हास मड़ाया पाकिस्तान ने अमन के मौहिदे पर साइं किया यह क्या कहेंगे जीडी बख्षी कहेंगे नहीं जी यह तो अच्छा नहीं हुआ इनको तो अच्छा लगना ही नहीं है आप खुद इमानदारी से सोचें पाकिस्तान अगर अमन की बात क है आपके आहां देख लीजिए एक बार और वहां जब आपकी फौजें बदाखलत करती हैं आपके आपके सिविलियन मैटर्स में जब वो सरकारें बना कर वहां चलाने लग जाती है तो आप यह देखिए कि किसके लिए इस डिए यह मैटर्स बने रहने में भालाईए हमारे आने ही किया जाता है जीडी बख्षी आइना दिखाने का काम करते हैं वो लोगों को बुरा लग जाता है आपको यही बताया जाता है ना कि पाकिस्तान अफवाज वही करती है जो हकूमत करना चाहती है अब आप यह मत कह दीजेगा कि सिगनल भी हमने कुछ करा दिया यह हिंदुस्तान की साज़िश अब इसमें मत आ जाईएगा प्लीज आप जीडी बक्षी साब मैं आपके पास आने वाला हूँ लेकिन उससे पहले खबर बता दूँ सीजफायर समझोते की आड में पाकिस्तानी साज़िश बेनकाब हुई है आतंकियों को लेटनेंट जनरल वाई के जोशी की सीधी सीधी वार्निंग है कि घाटी में आतंकियों का सफाया जारी रहेगा सीजफायर समझोते से एंटी टेरर ओपरेशन नहीं रुकेंगे मैं आप सब को विश्वार जना चाहता हूँ कि इस सीजफायर का काउंटर टेररिस ऑपरेशन पर कोई असर नहीं पड़ेगा और हम लोग सतर्प्ता बनाए रखेंगे लाइन अप कंट्रोल पर फायरिंग बंद होने से शांती बहाल होगी और अवाम अपना जीवन को सुरक्षा के बातावरन में बसर कर सकेगे जीडी बक्षी साहब आपने कहा था कि हमारे तो फौरन एंटीने खड़े होते हैं कि ये हो क्यों हो रहा है क्या इसलिए हो रहा होगा क्या ये कि थोड़ी सी असावधानी हो थोड़ा सा चीजों को कैजुवल लेने के मूड में इधर से दूसरा पक्ष जैसे ही आता है घुसपैट शुरू करा दो देखे साब ये पाकिस्तान की फितरत है जूट बोलना फरेब करना और धोखा देने की कोशिश करना लल करना की साब सब शान्त हो गया है और एकदम से वार करना तो जब भी पाकिस्तान शान्ती की बात करता है ये मुल्क एकदम से हम पुराने सिपाहियों के तो एंटने खड़े हो जाते हैं कि साब दाल में कुछ काला है क्यूंकि ये एक ऐसा मुल्क है जो ना चैन से जीएंगे ना किसी को चैन से जीने देंगे तो हमको बिलकुल वी शूड ट्रस्ट बट वेरिफाई बिलकुल वेरिफाई करना पड़ेगा देखे एक तरफ से ये कह रहे हैं हम शान्ती चाहते हैं दूसरी तरफ से ये टेरर को री स्टार्ट करने की पुर जोर कोशिश कर रहे हैं विंटर में इनके जो टेरिरिस्ट चाहते हैं उनके पाहलों के निशान बरफ में साफ दिखते हैं इसलिए विंटर में सो बाइसे इनकी दोकर है सब्तीर कोुझे आप हमारे ट्रूप्स के सर पर फायर करें गोले दागें और हम चुप चाप हाथ पर हाथ धरे बैठे रहे जाएंगे इसलिए हम कहते हैं कत्री पर नहीं जाते एक करणी की लेक्षिक भरोसा कीजिए लेकिन वह एतबार अंधा नहों आप साथ में जांचते रहिए कि वैसा ह और आपके पास सुमित लेकिन जल्दी से मैं आपसे समझना चाहता हूं कि क्यों जोशी साब को यह लगा होगा कि इसको रीटरेट कर दिया जाए अंडरलाइन कर दिया जाए लिके बिलकुल यह तो सपश्ट है जिस दिन डीजेमो लेवल की बैठक हुई 22 तारीक के बाद जब यह बैठक हुई तब यह साफ कर दिया गया था कि भारत की तरफ से no tolerance policy, terrorism पर कोई counter insurgency operation नहीं रुकेगा, no troop reduction on LOC forward areas और कश्मीर में भी यह एक सपश्ट बात है कि हम अपने operations को रोकेंगे नहीं, यह operation ongoing है, यह चलते रहेंगे लेकिन ceasefire violation जिस तरीके से पाकिस्तान कर उसके खिलाब भारत को retaliatory action नहीं करेगा, और अगर पाकिस्तान ने उसका और लंगन किया, तो फिर भारत भी तयार है, भारत जवाब देगा, दिनेश यह बिल्कुल first है, ठीक है, वजीरिस्तान के operation में पाकिस्तान का तालिबानी कमांडर धेर हो गया है, दक्षन वजीरिस पाकिस्तान के खिलाफ एक्ट कर रहा है, ये आपने सबूत दिया, दूसरी बात आपने की के जोशी जी कह रहे हैं के टेरिरिसम के अगेस कुछ नहीं सुनेंगे, और हम अपनी तियारी उसी तरह बांदे रखेंगे, मतलब यही बात हमने की, हमने उसी तरह की तियारी रख हम ये एक्स करें तो आपको इसके उपर इतराज है कि पाकिस्तान अपने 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 आपको बचाने की कारवाई कर रहे हैं, ये डिफेंस सिस्टम आप अपने लिए नहीं आतंगवादियों के लिए लगा रहे हैं ताकि उनके कैम को सर्रक्शन दिया जा सके यही फर्क है जो दुनिया जिस हिसाब से पाकिस्तान को देखती है और किस हिसाब से भारत को देखती है और आपका ये फर्क कभी मिटने वाला नहीं है क्योंकि आप ही की अपरोच कुछ इसी तरीके की हो गई है और दूसरे बात ये जावेद गफारी साब की फिर ग्रे लिस्ट में क्यों बने हुएं है ब्लیک में जाने का खतरा क्यों है फ़ेटी फ क्यों नहीं मान लेता इस बात को आप लोग उन्हें ग्रेलिस्ट में बेज़े आप लोग ब्लैक में भी तो बेज़ेंगे आप अपना मिशन तो कम्पलीड करने की कोश्च पर देखेंगे इंशाला हम वाइट में आएंगे और आपने बी का कि आप ने किया ना हम अगर कर रहे होते हैं उसको भचाने की कोश प्रवाइब लेकिन दुनिया को मानना चाहिए ना किस कारवाई को दिखावे की नुमाईशी कारवाई नहीं लगनी चाहिए ना दुनिया को सवाल ये है जीडी बक्षी साथ ये अगर थोड़ा बहुत भी पीस बहाली हुई है ये जो बातचीत हुई है भगवान करे इसकी उम्र दराज हो लेकिन आपको क्या लगता है देखे साब वैसे तो इनसान उबीद पे जीता है लेकिन हमारा तजुर्बा वेरी सैडली ये रहा है कि जब भी हमने पाकिस्तान की तरफ शान्ती का हाथ बढ़ाया हमारी पीठ में खंजर खोपा गया है आपको याद होगा कि हमारे प्रधान मंतरी मोधी जी खुद पाकिस्तान में अंशेड्यूल स्टॉप किया नवाश शरीफ के घर गए उसकी पोती की शादी में शरीक हुए उसकी मां के पाउच हुए क्या नहीं किया सब आजमा लिया और हमको क्या मिला पठान कोर्ट में स्टैब इन दे बैक व क्योंकि वो केवल जो स्पेशल फोर्सेज की शैलो डेप्थ की स्ट्राइब फिर दुबारा पुलवामा में चोट करी पीठ में खंजर घोपा जब भी बाचीत इनकी शुरू होती है आप ये पैटन बाच जीडी बख्की साब आपके हैं वक्त इजाजत नी दे रहा है और हम चुकाएंगे फुल एंड फाइनल सभी महमानों का धन्यवाद